झारखंड आंदोलन की उपज 80 वर्षीय वयोवृद्ध नेता विद्याधर नायक झारखंड की दुर्दशा पर उम्र की बंदिशें भूल एक बार फिर से सड़क पर उतर चुके हैं। सोमवार को नायक ने आदित्यपुर थाना के समीप झारखंड की वर्तमान Hemant Soren सरकार और समूचे राज्य के सरकारी मशीनरी पर कुठाराघात करते हुए जमकर भड़ास निकाली। आपको बता दें कि विद्याधर नायक की पहचान कोल्हान के आक्रामक नेताओं के रूप में होती रही है। हालांकि उम्र के इस पड़ाव में वे थोड़े शिथिल जरूर पड़ गए हैं, मगर उनका जोश किसी भी युवा नेता पर भारी है। नायक राजद की टिकट पर चक्रधरपुर विधानसभा सीट से चुनाव भी लड़ चुके हैं। फिलहाल वे आंसू में हैं। उन पर सरकारी अधिकारी को पीटने का भी आरोप लग चुका है। झारखंड आंदोलन के दौरान जेल यात्रा भी कर चुके हैं। हालांकि झारखंड आंदोलनकारी चिन्हितीकरण आयोग उन्हें आंदोलनकारी नहीं मानता है। झारखंड की वर्तमान दुर्दशा पर बेबाकी से अपनी बातों को रखते हुए उन्होंने सीएम Hemant Soren को जमकर घेरा। उन्होंने कहा कि वर्तमान समय में राज्य की जनता शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, पानी, बिजली, राशन जैसी समस्याओं से जूझ रही है, मगर सरकार अपनी कुर्सी बचाने में जुटी है। जिन वायदों को लेकर सरकार सत्तासीन हुई, आज सभी वायदे फाइलों और कागजों में दम तोड़ रही है। उन्होंने आम लोगों से समस्याएं लेकर आगे आने की अपील की और कहा कि आप केवल अपनी समस्याएं लेकर आएं, मैं समाधान दिलाऊंगा। जरूरत पड़ी तो सरकारी अधिकारियों की पिटाई करने से भी नहीं चूकूंगा। नायक ने कहा कि आज के नेताओं को कुर्सी और सत्ता प्यारी है। मैंने ताउम्र जनता की सेवा की है और झारखंड की दुर्दशा देखकर अब उम्र के इस पड़ाव में एक बार फिर से जनता की सेवा के लिए निकल पड़ा हूं और अंतिम सांस तक जनता की सेवा के लिए लड़ता रहूंगा। उन्होंने भ्रष्टाचारी अधिकारियों को सख्त लहजे में चुनौती देते हुए कहा कि सुधर जाएं या विद्याधर नायक सुधार देगा। उन्होंने कहा कि दीपावली के बाद आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो का कार्यक्रम आदित्यपुर में कराया जाएगा, जिसमें सारे भ्रष्ट अधिकारियों के चरित्र उजागर किए जाएंगे।
हाँ, मेरा नाम है विद्याधर नायक। पहले राजद में थे। हाँ, राजद में रह करके हम बहुत सारा काम किए। तो इसमें हम जब हमारा खतियानी जोहार यात्रा निकला चाईबासा में, तो वहाँ हम गए। जा करके हम जब घुसने लगे तो वहाँ प्रशासन हमको रुके। रुकने के बाद बोला कि झोला में क्या है दिखाइए। तो हम दिखाइए, दिखाए जैसे तो हमारा देखा थी कि खतियान है। बोला कि बाबा खतियान भी लाए हैं। हम बोला कि हाँ, खतियानी जोहर यात्रा है, हम खतियान नहीं लेके आएंगे तो क्या लेके आएंगे। तब वहाँ से हमको प्रशासन लेकर के अंदर में बैठाए। उसके बाद हम वहाँ बोले उन लोग का अधिकारी को, JMM का, कि हमको पाँच मिनट समय दीजिए।
मुख्यमंत्री से बात करने के लिए, तो बोले कि नहीं, ये गठबंधन से हम लोग का कोई परहेज नहीं है, सिर्फ हम लोग का ही सिर्फ JMM के लिए है। आज का बात को लेकर के जो धरना दिए हैं, इसमें हमारा राशन का बहुत प्रॉब्लम है। बोलता है कि तीन महीना से नहीं मिला है, चार महीना से नहीं मिला है, बहुत हमको बहुत शिकायत मिला इसी को लेकर के।
एक महीना का मिल रहा है।
उसके बाद पानी का समस्या बोल रहा है कि थाना में अभी देखिए हमारा बगल में चापाकल को उसको कौन आदेश दिया जो उसको हम लिखित भी दिए हैं अपर आयुक्त को और या को प्रखंड को, वो जेरॉक्स करके भी रखा है। आगे हम जो इसका लेकर के हम लिखित देंगे, लिखित देने के बाद अगर नहीं होगा तो उसके लिए आगे हम जो भी कार्रवाई करेंगे तो एकदम कोर्ट कचहरी को लेकर के हम करेंगे, उसको हम छोड़ेंगे नहीं।
News Wing के लिए सरायकेला से गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।